थर्टी तक हो चुके थे अपने आगे कोशन सुरू करते हैं टो अधिन्ग यहां तक हो चुके थे बाकि अपने को अपने सारे वीडियो लेक्ट्स देख रखें यह मैं मान के चल रहा हूं वना कोशन समझ में नहीं आएंगे क्योंकि मैं सारे कंसर्ट वही काम में ले रहा ठीक है तो आगे बढ़ते हैं कोश्चन से तो विच अपड़ फो घंपाउंट वीर्व एक्जिबिट लिंक स्क्राइश अब लिंकर आई इसमेरियों कि लिए कि लिए आप के पास में लिगेंड होने से यह एंबी डेलेंड इन्ट है लिगेंड होते हैं ऊते हैं वह लिंपै टाइं देख मेरे कंसेप्ट से कॉेशन तुरंद होते हैं और सारे कुषिन होतें ईसा नहीं कि कमेशन बताया उसे कुष्छ से नहीं मैंने कोश्ण लाइन से लिए घ्यक है और एक आप से कुछ बात करदी से बात कर लें चलो कि किसी के पास में अगर जैमेंस के सब्सक्राइब एक अच्छी सी बुक हो तो उसका मतलब डीजिटल पीडिएफ पीडिएफ होना तो मेरे को फॉरवड कर देना क्योंकि मुझे जैई मेंस के सारे कुशन करवाने हैं और मुझे बुक नहीं मिल रही है इसलिए दिक्कत यह है कोई अच्छी सी बुक मिल नहीं जीरो और अगर आप टेलेग्राम यूज करते हो तो टेलेग्राम पे आप मेरे एट दी रेट राहूल मेरा अप सर्च करोगे तो मेरा अकाउंट आ जाएगा ठीक है तो इस पर इन दोनों पर आप संड कर सकते हैं मेरे को चली जी आई कौन सो करेगा तो कंसेप्ट एक अग्ता है तो जी यही तो करता ही करता है कि अच्छा के मतलब है कौडिनेशन नमबर कितना होगा शिक्स होगा मेटल होगा और आप अलग अलग टाइप क्यों हो सकता है छेके छे लिगन अलग M-A-B-C-D-E-F छेके छे अलग टाइप के तभी कितने इसो मर दिखाता है पं A4 B2 अगर ऐसा है M A4 B2 है चलिए या M A4 B2 को क्या कर दू B और C में स्प्लिट कर दू या M A3 B3 ये तीनों दिखाते हैं 2GI कितने दिखाते हैं 2GI उसके बाद मैंने आपको क्या बोला था कि स्क्वेर जो टेट्रा हेडल होते हैं टेट्रा हेडल कॉम्प्लेक्स और 1 M A N N का नमबर कुछ भी हो सकता है 1 M A N और B B मतलब अकेला यहां 2-3 लिगन नहीं होगे ये लोग GI सो नहीं करते हैं बतलब GI में इतनी बात याद रखनी होती है मतलब सारी GI के सारे कुशन हो जाते हैं मैंने पूरा का पूरा GI आपको रिवाइज करवा दिया तो GI कौन करेगा अब यह देखे यह कैसा है इसको लिखोगे M यह A2 B2 M A2 B2 यह तो GI सो करेगा यही GI सो कर रहा है और यह क्यों नहीं कर रहा है क्योंकि यह M A इसको A लिग दिया और टांग में आ जा फॉर फॉर मतलब कोई कोई भी नंबर एन मैं लगा मैं इनको मैं मिटा देता हूं ताकि आपके सामसाही रहेगा यह लोग GI सो नहीं करते हैं यहां लग ठीक है M A N हो गया इसको भी देखो यह भी M A N हो गया QA यह जै सो नहीं करते हैं में बोलता हुप्तिकल आ इस व्याम मेरिजम आपको ने क्या वोला था एक तो होना चाहिए वो टेटराहेद्र हे ठीक है या फिर ओक्तन है इस और आ ध्यद्र वागक, और क मैं नहींत और अhourट keg वो सिस फ़म में होना चाहिए अगर वो टय खत ले तो इसक्वयर-ब्लेनर सो नहीं करता है कि एक्सायर-ब्लेब्लेनर सो नहीं करता है और अगर अपने फटा-फट अैंसर करना है। ट्रिक से तो आप चिलेटिंग लिगेंड देख लो चिलेटिंग लिगेंड किसमें है इसमें है इसो करेगा बात खत्म अगला इसमें देखो पानी को अंदर बाहर कर रहा है तो कौन सी हो गई हाइड्रेशन आईसोमेरिज्म आपको थियोरी में बहुत अच्छे से बताए था Trans Isomerism Trans Isomerism का मतलब क्या है Cis Trans Isomerism Cis Trans का मतलब होता है GI GI कौन SO करता है अभी आपको बता है यह तो हो गया MA3B मतलब यह MANB हो गया MANB तो SO नहीं करता है यह तो हो गया MAN हो गया यह SO करेगा MA2B2 MA2B2 के कितने मंत देखो यह दिखाया मैंने हाँ यह उक्टाइटल के लिखाए था मैंने हाँ बट यह इस फॉर्मूल के एकोडिंग आप कर सकते हो कि हम एटुबी तो दिखाएगा यह दिखाएगा तो 35 का एंसर क्या जला जाएगा कि कि आथा इस बड़ी गलती कर रहा था मैं भी ठिक है ऑफ्सन नीचे है तो पहला वाला तो नहीं दिखाएगा तो अल्य हो सकता यह दिखा रहा है तो नन भी नहीं होगा तो इंसर जला देगा C और D ये क्या है M A B 2 A B 2 का मतलब है M A 2 B 2 ये दिखा लेगा अगला question अब इसमें बोल रहा है देखो सीधी सी बात है B और B के बीच में अगर angle देख लो बस आप B और B के बीच में या A और A के बीच में अगर angle 180 degree होता है तो वो ट्रांस होता है क्या होता है और angle अगर 90 होता है तो वो सिस होता है अगर डाइगराम से देखना दो यहाँ angle कितना है 180 180 मतलब आमने सामने मतलब ट्रांस बढ़ी आसान सा question not so optical not लिखा है तो optical आइक्समेरिजम के लिए क्या condition थी कि चिलेटिंग लिगेंड होना चीए इसमें ये राचिलेटिंग ये दिखाएगा optical इसमें ये राचिलेटिंग ये दिखाएगा इसमें ये राचिलेटिंग ये दिखाएगा तो ये तो तीनों दिखा रहे हैं कौन सा नहीं दिखा रहा है यह नहीं दिखाएगा आसान चिले टिंग लेगेंड देखो और अप्टेक्स पे टिक मार दो अगला है M A B C D अब मैंने आपको यहाँ पे यह ओक्टा हेटल की बाते बताई थी अब ऐसे के ऐसे मैं आपको स्क्वेर प्लेनर की बाते बताता हूँ किसकी स्क्वेर प्लेनर की हालां कि मैं ठेयरी में सब कुछ डिस्कस कर चुका हूँ फिर भी दुबार रिवाइस करवा दूँ आपको स्क्वेर प्लेनर के लिए क्या हो सकता है M A स्क्वेर प्लेनर मतलब कॉडिनेशन नंबर कितना 4 M L 4 अगर 4 लिगेंड अगर अलग अलग टाइप के हो तो इसके 3 आईसोमर बनते है कितने 3 आईसोमर बनते है अगर M A2 BC हो तब इसके 2 आईसोमर बनते है अगला क्या हो सकता है M A3 B तो यह तो उस टाइप का बन गया M A N B1 बी तो यह आई सो मरब नहीं करेगा अगला क्या हो सकता है म ए फॉर तो यह तो एम ए एन टाइप को हो गया यह भी नहीं सो करेगा हाँ बस इतनी इंफर्मेशन होती है उक्टाइडल के लिए इस्क्वेर प्लेणर के लिए जिए सारी समाप्त हो गई तो एम एबी सीदी कितने दिखाएगा तीन तीन जिए आई आप बोलो कि कि ओई क्यों नहीं कहाँ बैसाब मैं ने आपको पहले बता रखा है कि यह स्क्वेर प्लेणर है और प्लेणर वाले ओई सो नहीं करते हैं ओई कौन सो करता है टैर्ट रहेर पास्व सीदा runners ग्ते टुचर और जिए उक्वेर कॉन सो करता नौट अब ये नौट वोट है ना इन पर गोला जैदा मारा करो ताकि कुश्चन गलत ना हो जी आई कौन सा सो नहीं करेगा ये है M A2 B2 यस M A2 B2 जी जी सो करता है और इसमें अपने लिखा नहीं यस यहां लेख दे M A2 B2 चार में इसके पिदो बनते हैं ठीक है अपने को पता है M A2 B2 जी सो करेगा है लेकिन ये तो है M A5 B यानि कि M A and B M A and B तो नहीं करता है अपने लिखा है M A and B नहीं करता है ये भी क्या हो गया M A2 B2 ये भी करेगा ये M A4 B2 M A4 B2 उपर उपर सब्सक्राइध मां आप इन में देखना है 5535-ंडेंगल 컨्ष्राइध सब्सक्राइध इसा हो सब्सक्राइध ट्रंस यह इसा शो सकता ना इक फोटो आप सामने से ले लिए हो तो आपका फोटो अलग आगेगा साइट से ले तो अलग आईगा तो इस दौढ आजने सी सिल खुब अ Gross डेंग प्वोटो इन धेख ले पांगे तो ऐनग अग्या एक आद्तग Parlament so below I can exhibit अब यह देखो यह किस टाइप का है यह है M, A, B, C, D, E, F यह ऐसा complex है है और कौन सा है कितना हो गया coordination number इसका 6 हो गया coordination number तो octahedal हो गया तो octahedal क्या so कर सकता है आईए दिखाते है octahedal देखो इसमें भी आ रहा था OIP दिखा रहा था octahedal GI भी दिखा रहा था तो बड़ी आसान सी बात होगी यह तो तो बोथ optical and GI आसान था कोश्य है समझ़ब आई बात अगला इसमें देखो पहले NO2 को क्या किया है बाहर निकाला है पहले NO2 आएन मिल रहा था यहाल में लिखा कि आया था कि से कितने बंदे हैं पंदरा बंदे हैं अब देखा होगा अपने कुशन बड़े फटा फट हो रहे हैं और अगर आपने वीडियो देखे हैं सारे उसके नोट्स बना रखे प्रोपर एक वार रिवाइस कर लिए तो आपके एक्जाम में भी आपको पता है इन सब में प्लस फॉर में है और जब प्लस फॉर में होता है तब उसका कोडिनेशन नमबर 6 होता है पहले बता चुका मैं आपको पीटी लिगंड नूट्रल को सबसे पहले लो अंदर दो यह नूट्रल आ गए तो C-L कितने आएंगे चार के चार C-L अंदर जाएंगे तो बाहर कोई C-L बचा ही नहीं इसने क्या बोला Non-Ionisable Non-Ionisable का मतलब क्या होता है यह आइन में टूटे ही नहीं मतलब बाहर कोई C-L होना ही नीची यह तो पहले ही अपना इंसर जाएगा क्यों यही एक ऐसा है इसमें बाहर C-L ही नहीं बाहर C-L नहीं है तो यह कैसा हो जाएगा Non-Ionisable होगा दूसरी बात यह कैसा कॉंपलेक्स है M इसको A मान ले A4B2 M A4B2 है तो यह G Iso करेगा कितने आइसोमर बनेंगे A4B2 के दो बनेंगे बड़े आसान आसान से सवाल है यहां एजी से सल्फर जुड़ा है यहां एजी से नाइट्रोजन जुड़ा है अलग-अलग लिंकेज जुड़ हो रही है और यह MB-Danded लिगेंड है MB-Danded MB-Danded लिगेंड जो भी होते हैं वो आपकी लिंकेज आईसोमरिजम सो करते हैं अगला कोश्चन अब देखो AZ यह पूरा एक ही एक क्या है पूरा का पूरा मतलब अलग-अलग कॉडिनेशन कंपाउंड दे दिए जब अलग-अलग कॉडिनेशन कंपाउंड दे देता है तो आपके पास में क्या होता है Coordination Isomergem होती है Coordination Isomergem First of all अब ये MAN type का ही तो है MA2 MAN है तो GI तो सो नहीं करेगा इसको अटा दो इसको भी अटा दो क्योंकि First Option में पढ़ा है और अब जब Coordination आ गया है तो यही answer जाएगा ना थड़ क्यों करेंगे अब Bayers Reagent अब ये यार Bayers Reagent तो आपको याद करना ही पढ़ेगा Cold Dilute K-menophor होता है क्या होता है Cold Dilute K-menophor होता है जब अपन Electrophilic Edition Reaction पढ़ते हैं तब वहाँ पढ़ते है या आप QNCRT में मिल जाएगा और गनिक में इलेवन्त वाला जो पार्ट है Hydrocarbons उसकी Reaction में मिल जाएगा ठीक है आगे बढ़ते है अब इनके के वेल्यू दे रखें देखो के जिसका भी के क्या होता है प्रोड़क्ट की कंसेंटरेशन अपन रियक्टर की कंसेंटरेशन तो किस जिसका के ज्यादा होगा उसका प्रोड़क्ट ज्यादा होगा मतलब की Stable होगा यह अपन Chemical Equilibrium में ऐसा सीखते है इतना मैंने यहाँ भी सिखा दिया यही काम आएगा ठीक है इसका के इतना है इसका के इतना है इसका के इतना है तो Strongest Legend कौन सा है वैसे आप बीना देखे आप बता सकते है कि Strongest Legend तो आप Spectrochemical Series काम में लोगे और उसमें CN जो है सबसे Strongest Legend आता है आपका आता है ना Spectrochemical Series में Not a Chilating Legend Chilating Legend मतलब EN Chilating होता है DMG Chilating होता है इतना सब थूरियम पढ़े अपन लोग और यहाँ पे Diglycinate हो यह तो Chilating है Ethylene Diamine Chilating है यह फिर से DMG है यह भी Chilating है यहाँ कौन-कौन से Legend है एक तो Amine है NS3 एक Cloro है Cl है अब यह कोई Chilating Legend नहीं है अपने को भई पैचाना था किसमे Chilating Legend नहीं है तीन एंसर चला जाएगा यह Actually क्या है अब आप पहले नूट्रल को अंदर ले लिजिए पानी के सारे के सारे मॉल्टूल को अंदर ले लिजिए ले लिया अब दो आपको क्लोरीन भी लेने पड़ेंगे ताकि 6 कम्प्लीट हो जाए अब एक CL बाहर बच गया तो पचास के इन से तो सब्सक्राइब कर वारा हूं मैं आपको और उसी कंसर्ट से कि अब प्रेक कोईश्ण कम पड़ गए कि अज़िए कि अज़िए कि अज़िए